इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि पारा शिक्षकों का मानदेय अब बढ़ा दी गई है। कहा जा सकता है कि पारा शिक्षकों के लिए एक अच्छी खबर है। आपको बता दें कि झारखंड में कुल जो है पैंसठ हज़ार पाँच सौ बिरासी पारा शिक्षक है, जिनमें से टेट पास व प्रशिक्षित पारा शिक्षकों की संख्या तेरह हज़ार चार सौ इकतालीस है। तो प्रशिक्षित पारा शिक्षक जो है कुल पैंतालीस हज़ार है और अप्रशिक्षित पारा शिक्षक की बात करें तो सात हज़ार एक सौ बत्तीस पारा शिक्षक। सरकार ने पारा शिक्षकों का मानदेय एक हज़ार आठ सौ छत्तीस रुपये तक की बढ़ोतरी कर दी है। ये खबर आज की है कि राज्य सरकार ने पारा शिक्षकों का मानदेय बढ़ा दिया है। क्लास छः से लेकर के आठ तक के लिए टेट पास व प्रशिक्षित पारा शिक्षकों को जहां बारह हज़ार रुपये पर माह मानदेय मिलेगा, वहीं कक्षा एक से लेकर के पाँचवीं तक के लिए टेट पास प्रशिक्षित पारा शिक्षकों को ग्यारह हज़ार रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। आपको बता दें कि पारा शिक्षकों को अधिसूचना जारी होने की तारीख से बढ़ा हुआ मानदेय मिलेगा। इसके लिए राज्य सरकार ने आदेश जारी कर दिया है। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के परियोजना निर्देशक उमाशंकर सिंह ने इस संबंध में निर्देश जारी कर दिया है। साथ ही आपको बता दें कि अभी जो पारा शिक्षकों का जो मानदेय या वेतन दी जा रही है वो ये है कि प्रशिक्षित व TET pass six to eight की बात करें तो दस हज़ार एक सौ चौंसठ रुपये पुराना मानदेय है, नया मिलेगा बारह हज़ार। प्रशिक्षित शिक्षकों को मिलेगा दस हज़ार। जी हाँ, प्रशिक्षित पारा शिक्षकों को दस हज़ार अब नया मानदेय मिलेगा और प्रशिक्षित शिक्षकों को आठ हज़ार नौ सौ चौवन रुपये मिलेंगे। जी हाँ, वन टू फाइव के प्रशिक्षित व टेट पास पारा शिक्षकों को नया मानदेय ग्यारह हज़ार मिलेंगे। प्रशिक्षित शिक्षकों को जो है नौ हज़ार दो सौ रुपये नया मानदेय मिलेगा। पहले आठ हज़ार नौ सौ चौवन रुपये मिलते थे, नया जो है नौ हज़ार दो सौ रुपये मिलेंगे। साथ ही अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों की बात करें तो पहले आठ हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये मिलते थे, अब जो है आठ हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये, यानी कि अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों के मानदेय में कोई भी बढ़ोतरी नहीं की गई है, चाहे वो वन टू फाइव के शिक्षक हो या फिर सिक्स टू एट को। तो फिलहाल इस अपडेट में बस इतना ही। आप देख सकते हैं कि पारा शिक्षकों का हालांकि अभी भी हड़ताल जारी है और अब देखना यह है कि पारा शिक्षकों की हड़ताल कब तक समाप्ति की जाती है। साथ ही आपको बता दें कि जो भी अभ्यर्थी टेट की परीक्षा में सफल है उनको जो अभी पारा शिक्षकों के स्थान पर अगर नियुक्ति की जाती है तो उनका भी वेतन कुछ इस प्रकार से दिया जाएगा। One to five TET pass में सफल अभ्यर्थी की अगर नियुक्ति होती है पारा शिक्षकों के स्थान पर तो ग्यारह हज़ार मिलेंगे। वहीं जो है अगर सिक्स टू एट में उसकी नियुक्ति होती है तो बारह हज़ार रुपये पर माह दिए जाएंगे। फिलहाल इस अपडेट में बस।